जी हमारे साथ एक और इस्टूडेंट हैं क्या नाम है आफकोर कहां से हैं आप मेरा नाम राहूल गुनावरे में पूना महराष्टा से हूँ मैं आशेर टेले कॉम में आज तिसरा दिन है में पावर सेक्चन का आइसी निकल के रेबॉलिंग किया तो जो सारा चीज आपको बताया जा रहा है आपको समझ में आ रहा है इस निकली तो भी सिद आप आई सी लेबिल का काम करते थे लिए नहीं नहीं क्या करते थे आप बताइए मैं तो नॉर्मल अपना सेल्स का है मतलब आइसी लेविल का काम नहीं करते रेपेरिंग का काम नहीं करते थे तो अभी क्या आपको ऐसा क्या लगता है कि आप जो सोच के आए थे उससे कहीं ज्यादा आपको सीखने के लिए मिल रहा है तो 100% से अगे ये अख ऑर बेजरे मघिदा आज आपका पावर अई सी मांट रेमांट का कि अ लाउस था आपको में खुंद एं पहला की बोड़तां चालू भी किया Алए यह थीक है उसको चार्जलत चंबास की लिग और आपको अचयिए ऊंट यह जो आपको में प्रक्लाइक य तो यह देख सकते हैं का फोन चालू हुए तो चलिए ठीक है थेंक यू थेंक यू ऐसे टेलेकॉम एक पूरा डाटा सीट बनाना पड़ियेगा उनकोर मना के देखा हम लोगों कॉपी में और फिर पावर आईजियो बिठाके आई फोन ऑन भी कनना पड़ियेगा तो वे राइप आवर किस किस दें लगाई तो फोन चालू किया ऐसा थो नहीं है कि फोन चालू नहीं हुआ पार अंधी सेट ले जोचा चाली बाजब होए अ हमारे साथ है याट्थ हवेश जून की पेच येस सर पून को लाई वे तो भा तब दिन के रात के सड़े दस यसार अना काने की चुटि में ने दो-तिन गंटे की दी हो गी आप्ट मेरे गहां तब सबरे साथ बजे से लेके रात के दसवें तक हम सिल क्या कर रहें तो आज हमारी थी, special class क्या थी, दो special class थी, पहली class को न ची थी, live phone से, power IC निकालके, वापिछ चालू करना, तो ये काम किस किस ने करा है बाई, सबने क्या है, कोई बचा तो नहीं है, सबने क्या है न, phone भी आन हुआ, अच्छा खली एक बार क्या, इमानदारी से कित्ती कित्ती बार क्या है, सब ने अलग अलग किया उसके बाद आपके साथ एक बहुत इस्पेसल क्लास थी जो किसी भी स्लेवर्स में नहीं क्लास होती है ना उसका कोई स्लेवर्स होता ही नहीं है वह क्लास थी आपकी आई-सी को आइडेंटिफिकेशन करना हलो वह 3G मोबाइल हो वह 4G हो चाय 5G हो सब को अपग्रेट दिया सर ने आपको मीडिया टेक हो कॉलकम हो यहां सेंसन हो एक जायनोक्स हो हम खाली एक सीप्यू देखके सेवंटी परसेंट आइसी बता सकते है उनकून बता सकता है वह इस प्रसेंट आटा सीट आपके पास है तो जो सर का यहां नौलेज है जो यहां क् का लेवल क्या है अच्छा और हमारा फूल टाइम प्रेक्टिकल होता है यहां पर पता ही है मुझे फूल प्रेक्टिकल होता है फूल प्रेक्टिकल फूल प्रेक्टिकल तो मोर देन क्या है थिवरी है प्रेक्टिकल है ऐसे टेली काम में जो सबसे ज़्यादा होता है वो हो क्या करने वाले हम सीप्यू आर्यू एक्साइटेड चलो ठीक है वल्टो बेस्ट इंडिया का नंबर वाने वाली बात है क्या वागी में है या नहीं है तो आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए पर वह भी नहीं सीख पाए और ना ही यूट्यूब में सल्यूशन देखने का फायदा मिल रहा है तो आज ही ज्वाइन करो देश का सबसे बरहा चिप लेवल मोबाइल इंस्टिट्यूट एशिया टेलिकॉम जो आपको देगा आपके काम की गारंटी अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप सीपीउ एमेमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करे एडमिशन के लिए हम आपको देंगे गैरंटी वर्क, तीन दिन में पॉवर आईसी और चौते दिन में सीपीउ करवा देंगे हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी, यहां हॉस्टल मेस की सुविधा फ्री है, हम बनाएंगे आपको, तकनीशियन से टीचर, यह आप से वादा है एशिया टेलिकॉम देश में, एडवांस मोबाइल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट में सबसे बेस्ट क्यों है, हमारे यहां स्टूडेंट को मिलते हैं बारा घंटे में, साथ घंटे, सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थोरी क्लास यहां स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेर करके सिर्फ दिखाया जाता है यहां बेसिक से एडवांस सीखाया जाता है, जिसमें हार्डवेर एमसी सॉफ्टवेर हैं एशिया टेलिकॉम देश में, एडवांस मोबाइल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट में सबसे बेस्ट क्यों है, हमारे यहां स्टूडेंट को मिलते हैं बारा घंटे में, साथ घंटे, सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थोरी क्लास यहां स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेर करके सिर्फ दिखाया जाता है, यहां बेसिक से